इंडियन बैंक के सामने अब्दुल हामिद का घर था, वहाँ से पथराव हुआ। उस जगह पथराव के पथराव के दौरान में Murti का हाथ टूट गया जो
इनकाउंटर होना चाहिए किसी भी सूरत में इनकाउंटर ज़रूर होना चाहिए क्योंकि जिस तरीके से मारा है हमने देखा है हम लेकर के गए हैं।
इसके अलावा शायद वाइफ भी गई है Ramgopal.
हाँ हाँ वो वही हैं। आदित्यनाथ Yogi जी कर कर करने वाले हैं वही हमारा।
गर्दन पे चाकू है गर्दन पे चाकू है तो इस तरीके से मारा गया है। और वीडियो जो है अभी आपको हम दिखा सकते हैं जो है हमारे पास।
जो थी वहाँ पर जो मारपीट कर मारे भगाने लगी पब्लिक को उसी दौरान मेरे भाई को खींचकर घर में गोली मार दी गई।
हम्म।
जीने मतलब छत से उठाकर नीचे जीना पे लेकर जा रहे हैं।
हम्म।
समझ लीजिए एक हिसाब से लाश ही हो गए थे तब भी साइड से निकल कर दो युवक फटाफट गोली चला रही है।
नमस्ते, मेरा नाम विवेक है, NMF News देख रहे हैं आप। ये रेहुआ मंसूर वही गांव है जिसके गांव के लड़के की मौत हुई है Bahraich के दंगे में। जी हाँ, विसर्जन के दौरान जो है रामगोपाल मिश्रा नाम का एक लड़का जिसकी उम्र केवल 22 साल थी, उसको मुस्लिमों ने जो है घर के नीचे उतार कर गोली मारी। उसके बाद में चाकू से उसके शरीर को छलनी किया। और मैं मृतक के उस ग्राम पंचायत में हूँ जहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये घर नज़र आ रहा होगा आपको, और ये घर रामगोपाल मिश्रा का ही है। आप देखिए ज़रा कि कैसे किस तरीके से घर के हालात हैं। बेहद गरीब परिवार का वो सदस्य था और जिसकी मौत हुई है Bahraich के उस दंगे में, जो कि विसर्जन के दौरान ये दंगा हुआ था, जब डीजे बजाने को लेकर के यहाँ पर बवाल शुरू हुआ। उसके बाद कुछ लोगों ने माता जी की मूर्ति पर पत्थर फेंके, वो खंडित हुई, जिसके बाद रामगोपाल मिश्रा जो कि लड़का उग्र हो गया और उसके बाद में वो मुस्लिम शख्स के छत पर चढ़कर उसके झंडे को उतार कर भगवा झंडा फहराने लगा, जिसके बाद नीचे उतार कर मुस्लिम परिवार के लोगों ने उसे गोली मार दी। अगर आप देखेंगे तो ये घर है और ये अभी भी फ़िलहाल जो है बना हुआ है, लेकिन साफ़ सफाई इसका नहीं हुआ है। ये बरामदा है, इसकी भी साफ़ सफाई नहीं हुई है। पुराना घर है ये एक तरीके से कहा जाए। अगर आप अंदर की तरफ चलेंगे, अंदर की तस्वीर को अगर मैं दिखाऊं तो देखेंगे कि कुछ शख्स लोग मौजूद हैं। ये रामगोपाल मिश्र के परिवार के लोग हैं। फिलहाल कुछ सदस्य नहीं हैं, लेकिन कुछ सदस्य यहाँ पर मौजूद हैं। और आइए बातचीत करने की कोशिश करते हैं, दिखाते हैं उन आर्थिक हालातों की कैसे किस तरीके से गरीब परिवार का घर उजड़ा है, एक बेटे की जो है मौत हुई है और उस मौत में जो है पूरा Bahraich जो है हिला है, पूरा यूपी हिला है और ये मामला अभी भी रफा दफ़ा पूरी तरीके से नहीं हुआ है। ये घर है, अगर आप देखेंगे तो ये एक रूम यहाँ पे भी है, एक रूम इधर भी है। और देखिए ज़रा कि कैसे अब कौन इस परिवार की ज़िम्मेदारी को संभालेगा, कौन इस परिवार की आर्थिक स्थिति को संभालेगा, कैसे हालातों से उभरेगा ये परिवार, ये बहुत बड़ा सवाल। तो ये भैया भाभी हैं जो कि यहाँ पर आपको नज़र आ रहे होंगे ये, और कागज़ पत्र ये तलाश रही हैं। क्या नाम भैया आपका?
हमारा नाम हरमिलन मिश्रा है।
मिश्रा जी, Ramgopal आप ही का भाई था? आप बड़े भैया हैं?
हाँ, हमारा हाँ, हम बड़े भाई हैं, वो मेरा छोटा भाई था।
ये बताइए कि इतनी बड़ी दर्दनाक घटना हुई, उसकी गोली मारकर हत्या की गई है।
हाँ।
22 वर्षीय, जो कि सुनने में ये भी आ रहा है कि जुलाई में उसकी शादी हुई थी और अभी नई नई शादी लव मैरिज की थी उसने।
हाँ हाँ।
कैसे हुआ ये सब घटना, क्या आपको?
अभी ये तो हम वहाँ पर थे नहीं, जिस जगह दुर्घटना ये हुई, हमको एक आधा घंटा बाद पता चला कि वहाँ पर गोली मारकर घर घर में खींचकर गोली मार दी गई है।
हम्म। हम्म। हम्म।
वहाँ पर उनका जान निकल गई थी वहीं पर से, लेकिन थोड़ी जा जो अरे जो गर्मी थी उसी दौरान उनको निकाला गया घर से दूसरी छत द्वारा, लेकिन निकालने के बाद में उनको ले जा, जाया गया जिला हॉस्पिटल, वहाँ पर उनको मृत घोषित की कर दिया गया।
हम्म। हम्म।
बस इतना ही हमको।
ये बताइए कब पता चला आपको कि गोली मार दी गई है?
हमको ये आधा घंटा बाद पता चला। वही साढ़
क्या फिर आप क्या किए, आप कहाँ गए उस दौरान?
उस दौरान मैं Bahraich पहुँचा।
हम्म, आप कहीं बाहर गए थे क्या?
न, हम घर पे ही थे।
हम्म।
मूर्ति विसर्जन जब अरे जब हम वहाँ पर हम गए नहीं थे, बस हम घर पे थे।
हम्म।
मेरे भाई छोटे जो वो मूर्ति विसर्जन में गए थे। यहाँ पर खाना बनाने के बाद में, भागवत का खाना बनाने के बाद में वो गए थे वहाँ पर।
हम्म।
वहाँ पर जो बाज़ार इंडियन बैंक के सामने अब्दुल हामिद का घर था, वहाँ से पथराव हुआ।
हाँ।
उस जगह पथराव के पथराव के दौरान में मूर्ति का हाथ टूट गया, जो मुझको बताया गया वही।
समझ गया, मतलब मूर्ति खंडित हुई उसके बाद Ramgopal जो है वो थोड़ा गुस्से में आ गए।
हाँ। ना ना ना, गुस्से में कोई बात नहीं। वहाँ पर जो पथराव हुआ इसलिए सब जो माता जी के जो भक्त थे वहाँ पर जो पब्लिक, वो पब्लिक कहने लगी मैं, मैं मेरे मेरी मूर्ति को मार दिया, मैंने हाथ टूट गया।
हम्म।
इस इस दौरान वहाँ पर Police ने जो थी वहाँ पर तो मारपीट कर मारे भगाने लगी पब्लिक को।
हम्म। हम्म।
उसी दौरान मेरे भाई को खींचकर घर में गोली मार दी गई।
ले अच्छा, ये बताइए कितने लोग हैं परिवार में, कितने सदस्य हैं?
हमारे सदस्य हैं बाप मेरे, माता और रामगोपाल की वाइफ और मेरी वाइफ, दो मेरे बच्चे हैं, बस।
हम्म। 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 मतलब रामगोपाल के आप बड़े भाई हैं, मतलब आप दो लोग थे भाइयों में, दो लोग।
बस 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 हाँ दो लोग।
आपके माँ बाप हैं, आप दो भाई हैं और दोनों लोग की शादी हो गई है, दोनों भाइयों की, रामगोपाल की भी शादी।
बस। दो दोनों बार हाँ बस केवल दो तीन महीने हुए हैं रामगोपाल की शादी हुए, बस।
हम्म। अच्छा, क्या लग रहा है ये इतनी बड़ी घटना हुई है, क्या चाहते हैं, किस तरह की मांग है आपकी Yogi Adityanath?
हमको हमको यही है जो जो अपराधी हैं उनको जिस तरह मेरे भाई को गोली मार के हत्या की गई है उसी तरह उनको भी मारा कर हत्या की जाए, उनके घर
मतलब आप लोग ये चाह रहे हैं कि खून का बदला खून से लिया जाए।
खून होगा। हाँ वही चाहते हैं हम।
आ, ये बताइए कि अभी जैसे ये जो घटना घटी है, रामगोपाल की बात की जाए तो रामगोपाल किस नेचर का शख्स था? जैसे क्या लगता है कि आपको कहीं कहीं पहले कोई वाद विवाद, कोई लड़ाई झगड़ा, गांव में किसी तरीके का दंगा फसाद या किसी के साथ कोई लड़ाई झगड़े का मसला, कभी ऐसा कुछ हुआ था बचपन से लेकर अब तक?
ना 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 ये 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 नहीं हुआ था कभी, कभी ये हो हुआ नहीं था।
हम्म। क्या रामगोपाल क्या करते थे?
रामगोपाल काटरसी में खाना बना रहे थे।
हम्म।
मेरे एक चाचा जी का लड़का है किशन मिश्रा, उन्हीं के साथ में खाना
हम्म। कहाँ लोकल ही आसपास या फिर कहीं और बाहर रहते?
नहीं यहीं यहीं पर मेरे चाचा हैं, सगे चाचा हैं मेरे, वह उन्हीं के साथ में खाना बना रहे थे, कैटर्स वाला काम करते थे वो।
हम्म। हम्म। हम्म।
बस यही मैं जानता हूँ बस।
अच्छा, तो यही है। तो मतलब ये है कैटर्स का काम करते थे और नवरात्रि में नौ दस दिन जो है वो पूजा पाठ में।
हाँ हाँ पूजा पाठ।
अच्छा, जो मूर्ति बैठी थी वो आपके गांव में ही बैठी थी?
हाँ इधर चमा अरे मूर्ति विसर्जन के मूर्ति रखी गई थी।
हम्म। अच्छा, मुस
इधर मेरे मन मंदिर पे भागवत बैठी बैठी रही हुई थी।
हम्म।
वो उसी दिन मेरे भाई ने खाना बनाकर यहाँ पर से भंडारा का
हम्म। अच्छा, भंडारे का खाना रामगोपाल ने ही बनाया था?
रामगोपाल ने ही बनाया था। मूर्ति का भी खाना रात में वो उन्होंने बनाया था।
अच्छा, और ये बताइए कि मतलब गांव में कोई लड़ाई झगड़ा, कोई वाद विवाद किसी से नहीं था।
ना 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 ना
अच्छा, मुस्लिमों की तरफ से जिस तरीके से ये सब कुछ हुआ, मुस्लिमों से कोई लड़ाई झगड़ा, कोई खुन्नस पहले कुछ ऐसा?
ना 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 मेरा कोई कोई दुश्मनी नहीं थे पहले।
हम्म।
पहले मेरी कोई दुश्मनी नहीं नहीं थी, लेकिन अब जो उन्होंने किया उस तरह नहीं करना चाहिए।
क्या लग रहा है आपके माँ बाप, आप, आपके माँ बाप तो Yogi जी से मिलने गए हैं खैर, और बात की जाए तो इसके अलावा शायद वाइफ भी गई है रामगोपाल की।
हाँ। हाँ हाँ वो वही हैं।
तो
आदित्यनाथ Yogi जी कर कर करने वाले हैं, वही हमारा आदेश है कि रामगोपाल की पढ़ाई इंटर तक थी,
अच्छा, पढ़ाई लिखाई कितनी की थी रामगोपाल ने? अच्छा,
इंटर फाइनल है कर लव मैरिज शादी हुई थी।
लव मैरिज हुई थी? अच्छा, लव मैरिज हुई थी और अभी शादी को सिर्फ तीन महीने बीते थे कि जो है तीन महीने हुए थे रामगोपाल की।
तीन महीने हुए हैं। तीन महीने तीन महीने।
जी
हाँ तीन महीने। तीन।
अरेंज मैरिज थी। अच्छा अच्छा, तो जी क्या नाम है आपका?
मेरा नाम राजेंद्र मिश्रा है, वो भी हमारा ही भाई है।
अच्छा, आपके भाई हैं।
हाँ, आप बताइए।
जी, तो मैं ये कह रहा हूँ कि जैसे ये जो दर्दनाक घटना हुई है, जैसे ये कह रहे हैं खून का बदला खून ही चाहिए हमें भी है जो है, क्योंकि जिस तरीके से हत्या हुई है वो हमें जो है आ, हम्म,
हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ। बहुत ही बर्बरता के तरीके से हत्या की गई। एक हत्या होती है, चलिए ठीक है, गोली मार दी, मार दिए, ख़त्म हो गए या दो चार मिनट के बाद एक होता है कि उसको जो है किसी तरीके से मारा गया, तरीका तेरह चौदह गोलियां लगी हैं, तेरह चौदह जगह चेस्ट लगा कर ब्रेन तक पूरे पार्ट डैमेज है, इंटरनल हो गए थे।
और ये बार बार जी चाकू से
मतलब जो पोस्टमार्टम के तहत रिपोर्ट आई है उस पर स्पष्ट हो गया होगा कि कितनी गोली लगी है। जो हमको जख्म दिखे हैं वो सोलह या सत्रह जख्म थे जो यहाँ से लगाकर और यहाँ तक थे। उसके बाद गर्दन पे चाकू है, ब्रेन पे चाकू है, तो इस तरीके से मारा गया है।
अच्छा।
और वीडियो जो है अभी आपको हम दिखा सकते हैं जो है हमारे पास, किसने बनाया था कि ऐसे जब दो लोग जीने मतलब छत से उठाकर नीचे जीना पे लेकर जा रहे हैं, समझ लीजिए एक हिसाब से लाश ही हो गए थे, तब भी साइड से निकल कर दो युवक फटाफट गोली चला रहे हैं।
हम्म। अच्छा। हम्म। समझ गए जी। गोली चला रहे थे।
हम्म, वो लेकर जा रहे हैं, मरे हुए व्यक्ति पे भी गोली चला रहे हैं।
मतलब ये पूरी प्लानिंग, ये पूरी प्लानिंग थी, पूरी प्लानिंग थी ये।
प्लानिंग के तहत यह कार्य किया गया है, इस घटना को अंजाम दिया गया प्लानिंग के तहत, क्योंकि कोई भी व्यक्ति हो अगर कोई चीज़ है भी किसी के घर पर तो उसको चलाने में या निकालने में कहीं ना कहीं टाइम लगता है, और ये पहले से सोची हुई साजिश है जो की गई कल।
समय बिल्कुल बिल्कुल, सारी चीज़ें तैयार थी बिल्कुल। तो रामगोपाल ही इसका शिकार क्यों हुआ आखिरकार? क्या रामगोपाल से कोई दुश्मनी थी या फिर पहले से नज़र में चुभना ऐसा कुछ?
अब ये तो एक इत्तेफाक समझ लीजिए कि अब उन्हीं को गोली लगनी थी तो उन्हीं को लगी, बाकी भीड़ तो बहुत सारी थी वहाँ पर, किसी को भी
अच्छा, मुस्लिमों से कभी कोई झड़प, कोई लड़ाई झगड़ा, वाद विवाद इससे पहले इधर आसपास के इलाके में हुआ कि नहीं हुआ?
नहीं। ये तो इस तरीके से हो गया जैसे आप हमें पहले नहीं जानते होंगे।
हम्म, हम्म, जी बिल्कुल।
सपोज कीजिए जैसे आप हमको नहीं जानते हैं तो हमारी आपकी क्या लड़ाई है। हम तो आज भी उन लोगों का नाम नहीं क्लियर तरीके से जानते हैं कि किन्होंने गोली चलाई थी। वो तो जैसे जो वहाँ के नज़दीक के रहने वाले उन्होंने बताया कि ये इनका घर है, इनमें ये लोग रहते हैं, वो लोग रहते हैं, तो क्लियर हुआ ना।
हम्म,
तो इस तरीके से हम लोग, अब हमारा घर यहाँ रेहवा मंसूर में है, उनका बारह तेरह किलोमीटर महाराजगंज में, तो हम उनको क्या जाने, ना कभी जाएँ ना कभी आएँ।
जी जी। क्या मांग है Yogi जी से, क्या चाह रहे हैं आप?
Yogi जी तो जो सुनने में आया है कि उन्होंने एक CM आवास दस लाख मतलब नगद और एक सरकारी नौकरी देने का जो उन्होंने बोला है।
ये है उनको नौकरी देने की बात।
हाँ हाँ, उन्होंने बोला है, तो वो तो खैर उससे तो खुश हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन इसके आगे की जो कार्रवाई
अच्छा, तो प्रशासन की जो मदद है अभी जो मुहैया कराई गई उससे आप लोग खुश हैं, लेकिन जो कार्रवाई है वो क्या होता है ये देखने वाला होगा।
हम्म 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 हम्म। हाँ, कार्रवाई देखने वाले की कार्रवाई यही होनी चाहिए कि इनकाउंटर होना चाहिए, किसी भी सूरत में इनकाउंटर जरूर होना चाहिए, क्योंकि जिस तरीके से मारा है हमने देखा है, हम लेकर के गए हैं, तो हमको जिस तरीके से दुख है उस हिसाब से मारा।
हम्म। अच्छा, गांव में कैसा नेचर था? जैसे मैंने भाई जी से बात की, इन्होंने बताया काफ़ी अच्छा नेचर था उसका और काफ़ी अच्छे लेवल के थे वो, अपने कामकाज से मतलब रखते थे वो,
हम्म हाँ, गांव में तो बस ठीक ही ठाक था, कोई कोई किसी से या कोई किसी से कोई झगड़ा लड़ाई इससे कोई मतलब नहीं था विशेष।
कोई नशा पानी ऐसा कुछ नहीं था। घर उनका बगल में है शायद?
हाँ, ये मतलब उनके पिताजी का घर है, यहाँ से उस साइड वाला जो मतलब दिख रहा है ये वाला, यही घर उनको मिला हुआ था।
जी जी,
जब शादी हुई तो अलग हो गए दोनों लोग, तो वो है।
ठीक है। तो ये भैया थे, Ramgopal के बड़े भाई थे और एक और चचेरे भाई कह लें आप, ये वो थे। और ये घर है, ये बड़े भाई का है, यानी कि माँ बाप का जो हिस्सा होता है उस हिस्से का एक घर ये भी है। और जो दूसरा घर है रामगोपाल का, वो दूसरा वाला कौन सा है? ये वाला, ये वाला घर है? अच्छा, देखिए दूसरा Ramgopal का वो ये है। तो ये Ramgopal मिश्रा का घर है। अगर आप देखेंगे तो टीन शेड है, इसके अलावा झोपड़ी है और बहुत बुरे हालात हैं घर के। अब एक तरीके से कहा जाए तो घर का एक जो नेतृत्व करने वाला लड़का होता है, कमाऊ जो लड़का होता है, वो फ़िलहाल चला गया है और जिसकी वजह से अब परिवार को किन हालातों से जूझना पड़ेगा, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। फ़िलहाल Yogi Adityanath ने जो है काफ़ी बड़ी मदद की बात कही है। सरकारी नौकरी देने के साथ में जो है उन्होंने आश्वासन दिया है कि उनको आवास भी दिया जाएगा और पैसे से भी मदद की जाएगी। एक इंटरव्यू के ज़रिए जो मैंने भाई के मुँह से ये बात सुनी, उसी के माध्यम से बता रहा हूँ। लेकिन फ़िलहाल एग्जैक्टली क्या कुछ हुआ ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा और फ़िलहाल उसको लेकर के जो है अभी क्या कुछ होगा ये इंटरव्यू के ज़रिए पता चल पाएगा जब पीड़िता की पत्नी से, यानी कि उस शख्स की जिसकी मौत हुई है उसकी पत्नी से बातचीत होगी। आप देखिए ज़रा एक तस्वीर और भी दिखा दीजिए। और ये पूरा का पूरा जो हाल है घर का ये काफ़ी ख़राब है और अब और भी बुरे दौर से जो है ये परिवार गुजरेगा। हालांकि सरकार ने जो है अपनी तरफ से आ, समर्थन देने की बात कही, हर एक आ, मदद की मुहैया कराने की बात कही है, लेकिन मांग ये भी है कि मदद के साथ साथ कार्रवाई भी होनी चाहिए, वो भी उचित तरीके से कार्रवाई होनी चाहिए। ये जो है आ, इसकी मांग की गई है परिवार की तरफ से। तो ये Ramgopal मिश्रा का ये गांव है, ये घर के हालात हैं, ये कंडीशंस हैं। हमने भाई से भी बातचीत की और पूरा हाल चाल जाना कि आखिरकार Ramgopal मिश्रा किस टाइप का लड़का था, कैसे उसके व्यवहार हुआ करते थे, क्या कोई पहले का कोई वाद विवाद था, ऐसे तमाम मसलों पर हमने बातचीत की, घर के आर्थिक हालात को भी दिखाया। कैमरामैन चंदन के साथ मैं विवेक।